बात करते हैं sanger sequencing के बारे में। Sanger sequencing है क्या? What is Sanger sequencing? ये एक ऐसा मेथड है जिससे डीएनए की सीक्वेंस के बारे में हम पता कर सकते हैं। बेसिकली कौन से न्यूक्लियोटाइड किसके बाद मौजूद है वही डीएनए के सीक्वेंस कहलाते हैं। उसका रिलेटिव पोजीशन हमको पता करना है तो उसको हम sanger sequencing के जरिए करते हैं। इसको चेन टर्मिनेशन मेथड भी बोलते हैं या फिर dideoxy sequencing भी बोलते हैं। वाई यूज्ड, क्यों यूज किया जाता है? For its accuracy and reliability. Sanger sequencing बहुत ही सिंपल मेथड के ऊपर बेस्ड है, मगर इसके एक्यूरेसी लेवल काफ़ी हाई है और काफ़ी रिलायबल टेक्निक है। छोटे सेगमेंट ऑफ डीएनए के लिए तो काफ़ी हेल्पफुल सीक्वेंसिंग मेथड होता है। सिर्फ एक ही वक्त में हम इसको इस्तेमाल नहीं कर सकते जब ये डीएनए सीक्वेंस लार्ज हो। डीएनए को एनालाइज करने के लिए वाल्टर गिलबर्ट और फ्रेडरिक सेंगर ने नोबेल प्राइज शेयर किया था केमिस्ट्री में 1980 फॉर their contribution कि कैसे डीएनए को सीक्वेंस किया जाए। Sanger method, इसको dideoxy sequencing method भी बोलते हैं, चेन टर्मिनेशन मेथड भी बोलते हैं। तो ये बहुत कॉमन तरीके का dna sequencing method है। हम देखेंगे कि कैसे एक डीएनए स्ट्रैंड की सीक्वेंस को जाना जाता है। ठीक है, तो स्टार्टिंग करते हैं। dideoxy sequencing में extension of a short DNA primer से स्टार्ट होता है। डीएनए पॉलीमरेज चार सेपरेट रिएक्शन करता है यहाँ पे। ईच सीक्वेंसिंग रिएक्शन चेन जो होता है वो सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए फ्रैगमेंट को सीक्वेंस करने के लिए किया जाता है। डीएनए प्राइमर यूज किया जाता है जो जाके डीएनए में बाइंड करेगा, एनील करेगा। फिर डीएनए पॉलीमरेज चार प्रकार की नॉर्मल डीऑक्सी न्यूक्लियोटाइड जैसे कि ए, सी, जी और टी भी दिया जाएगा, और स्मॉल परसेंटेज, एक percentage of total concentration of nucleotide एक मॉडिफाइड न्यूक्लियोटाइड दिया जाता है जिसको dideoxy न्यूक्लियोटाइड बोलते हैं। ठीक है, तो हर एक चेंबर में एक प्रकार के dideoxy और चार प्रकार के नॉर्मल न्यूक्लियोटाइड्स। dideoxy डिफर्स होता है डीऑक्सी न्यूक्लियोटाइड से कि थ्री प्राइम में हाइड्रोक्सिल के जगह, यहाँ पे देखो हाइड्रोजन के जगह हाइड्रोक्सिल होता है ऑन डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोटाइड शुगर। जो ऑक्सीजन एब्सेंट होता है यहाँ पे वो एब्सेंट मतलब दो जगह पे absence of three prime hydroxyl on dideoxy nucleotide prevent करते हैं फर्दर चेन प्रोग्रेशन, क्योंकि थ्री प्राइम पे हाइड्रोक्सिल होगा तभी चेन प्रोग्रेशन होगा, यहाँ पे ये ऑक्सीजन नहीं रहता इसलिए प्रोग्रेशन नहीं होता है। तो each of the four sequencing reaction जो होता है वो डिफर करता है एक के साथ एक, क्योंकि हर एक चेंबर में एक प्रकार के dideoxy दिया गया है, चार प्रकार के नॉर्मल न्यूक्लियोटाइड दिया गया है। फिर एक्सटेंशन होगा, अगर डीडीए आ जाता है तो डीएनए पॉलीमरेज टी लाएगा, मगर ये कंटिन्यू जो टेम्पलेट वो तैयार नहीं होगा। उसी हिसाब से dideoxy न्यूक्लियोटाइड जब भी इंसर्ट होगा इलोंगेशन बंद हो जाएगा। ठीक है, और यहाँ पे देखो टी आ, टी के बदले में डीडीए आया तो इलोंगेशन बंद हो गया, तो फर्दर इलोंगेशन नहीं होगा, इलोंगेशन स्टॉप्स there, last आखिर यही आएगा। यहाँ पे देखो टी के सामने ए आ रहा है, जी आ रहा है, सी आ रहा है, सब ऐसे नॉर्मली आ रहा है। जब भी डीडीए फिर से आ गया तो यहाँ पे बंद हो जाएगा। तो उस हिसाब से जहां जहां पे ए आएगा, यहाँ पे dideoxy ए और डीडीए, उस जगह पे सीक्वेंसिंग जो है स्टॉप हो जाएगा, बंद हो जाएगा। देखो यहाँ पे आ गया ए तो बंद हो जाएगा। इस हिसाब से एक एक चेम्बर में, अलग अलग चेम्बर में डीडीजी दे के चेम्बर में तो जब जब जी आएगा तब बंद हो जाएगा, डीडीसी वाला चेम्बर में जब डीडीसी आएगा तब बंद हो जाएगा, और डीडीटी वाला चेम्बर में जब भी डाइडीऑक्सी टी आ जाएगा तो इलोंगेशन जो है वो बंद हो जाता है, ठीक है। तो डीएनए फ्रैगमेंट जो है अलग अलग चेम्बर, ए वाला चेम्बर में डीडीए ए पे एंड होगा, जी वाला चेम्बर में डीडीजी जी पे एंड होगा, डीडीसी वाला चेम्बर में सी पे एंड होगा और डीडीटी वाला चेम्बर में टी पे एंड होगा। तो ये प्रोसेस ऐसे ही चलता रहता है, राइट, ऐसे ही चलता रहता है। और ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, ठीक है। अभी अलग अलग चेम्बर में हमें न्यूक्लियोटाइड्स मिलेंगे, उसके नंबर मिलेंगे कि उसका जो लेंथ है वो किस हिसाब से, नंबर ऑफ न्यूक्लियोटाइड कितना सिंथेसाइज हुआ है, और उसको फिर हम सारे के सारे न्यूक्लियोटाइड को अलग अलग चार वेल्स में डालेंगे, DDA, DDG, DDC, DDT करके, ठीक है। अब फिर DNA radioactive DNA primer use करेंगे, हमने किया था तो ऑटोमेटिकली हम उसको चेक कर पाएंगे कि ऑटो रेडियोग्राम में बैंड पैटर्न क्या आया है, और ये बैंड पैटर्न में हमें फ्रैगमेंट लेंथ पता चलेगा, ठीक है, और उस फ्रैगमेंट लेंथ से हमें पता चलेगा कि एक्चुअल सीक्वेंस क्या है। यहाँ पे देखो लेंथ से सीक्वेंस 5 प्राइम टू 3 प्राइम में अगर देखें तो A G C C T A G A C T होता है, ठीक है, और उसी हिसाब से अरेंजमेंट किया गया है। और अगर आप रीड करें 5 prime A G C C T A G A C T 3 prime. Applications of Sanger sequencing, DNA sequencing करना मतलब डीएनए की सीक्वेंस को जानना, म्यूटेशन को डिटेक्ट करना कि डीएनए सीक्वेंस जानने के बाद हमें पता चलेगा कि पेरेंटल डीएनए में क्या था और अभी डीएनए में कोई चेंज हुआ है या नहीं, इसके बारे में भी जानकारी हमें मिलता है। एडवांटेजेस ऑफ Sanger sequencing, इसका हाई एक्यूरेसी रेट और ये अनएम्बिगुअस रिजल्ट देता है, मतलब जो रिजल्ट ये प्रोवाइड करता है वो काफ़ी हद तक अनएम्बिगुअस होता है, यूनिक होता है और वो हमें मदद करेगा। डिसएडवांटेजेस, लो थ्रूपुट, मतलब एक समय पर काफ़ी स्मॉल स्ट्रेच ऑफ डीएनए को ही हम सीक्वेंस कर सकते हैं, एक्सपेंसिव है, टाइम कंज्यूमिंग है और large scale sequencing based project के लिए ये टाइम कंज्यूमिंग रहेगा, क्योंकि ये सीक्वेंसिंग मेथड छोटे डीएनए फ्रैगमेंट के लिए बना हुआ है, ठीक से काम करता है, मगर बड़ा फ्रैगमेंट हो और एक होल जीनोम देखा जाए कॉम्प्लिकेटेड ऑर्गेनिज्म की, जैसे कि ह्यूमन की जीनोम, तो वहाँ पे Sanger sequencing इस्तेमाल करना बहुत ही टाइम कंज्यूमिंग है।